एसईओ, सोशल मीडिया या यूं कहें तो पूरे डिजिटल मार्केटिंग फील्ड में हमेशा कुछ ना कुछ चलता ही रहता है। गूगल हर ढाई घंटे में एक अपडेट रिलीज करता है और हर रोज़ सैकड़ों वेबसाइट्स और ब्लॉग्स कुछ ना कुछ अपडेट करते रहते हैं। तेज़ी से बढ़ती इस डिजिटल मार्केटिंग की दुनिया में हर महीने की पाँच तारीख को SEO Last Month लाता है आपके लिए पिछले एक महीने की सारी खबरों का निचोड़ बिना तोड़ मरोड़ के आपके सामने आएगा अगले दस मिनट में। जुलाई 2019 से लगातार हर महीने हम इस वीडियो सीरीज को कंटिन्यू कर रहे हैं सिर्फ आपके सपोर्ट से। Hello everyone, I am Amit Tiwari from Tiwari dot net और ये है SEO Last Month सीरीज का अप्रैल 2022 एपिसोड। सो पिछले महीने की पहली खबर थी Google My Business की तरफ से। 1st March को Google My Business ने कुछ listings के दो बार वेरिफिकेशन होने की पॉसिबिलिटी के बारे में बात की। इसके बारे में गूगल ने कोई फॉर्मल अनाउंसमेंट नहीं किया है, but as always Google my business की पॉलिसीज के बारे में बहुत ज़्यादा गूगल खुलकर बताता भी नहीं है। Google My Business के पॉलिसी पेज की अपडेट को ट्रैक करने पर हम ये कह सकते हैं कि ये पॉलिसी 15 फेब के बाद ही अपडेट की गई थी। किन listings को दो बार वेरीफाई करना पड़ेगा और कैसे दो बार वेरिफिकेशन करना होगा, ये सारी डिटेल हम इस वीडियो में कवर कर चुके हैं। इस वीडियो का लिंक और इस पॉलिसी चेंज का जो ऑफिशियल लिंक है वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। 3 March को गूगल ने Page Experience Signal का डेस्कटॉप सर्च रिजल्ट्स में रैंकिंग Signal में जो अपडेट है वो रोल आउट कंप्लीट कर दिया है। ये रोल आउट शुरू हुआ था 22 फरवरी को। मोबाइल पर ये रैंकिंग Signal लास्ट ईयर से ही है। Page Experience अपडेट के जरिए गूगल ने किसी वेब पेज की परफॉर्मेंस को रैंकिंग फैक्टर के साथ लिंक कर दिया है। सो अगर कोई पेज अपने कंपेटिटर के पेज से फास्ट है तो वो ज़्यादा अच्छी रैंक कर सकता है, बट उसका कंटेंट भी अच्छा होना चाहिए, सिर्फ स्पीड से फर्क नहीं पड़ता है। Page experience update core web vitals के ऊपर हमारे 10 से ज़्यादा वीडियोस हैं, एक पूरी प्लेलिस्ट है जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। 7 March को माइक्रोसॉफ्ट ने प्रोफेशनल्स के लिए एक अलग टाइप के एड फॉर्मेट को लॉन्च किया जिसे Professional service ad कहा जाएगा। Professional service ads medium to large businesses को फोकस कर रहे हैं, जिसमें एक कंपनी तीन टाइप के प्रमोशंस को कर सकती है। सपोज आप क्लोव डेंटल टाइप के किसी बड़े से डेंटल क्लिनिक की चेन को एड के जरिए प्रमोट करना चाहते हैं तो आप तीन तरह के ऐड चला सकते हैं। नंबर वन, सिर्फ कुछ डेंटिस्ट को प्रमोट कर सकते हैं, या नंबर दो, किसी खास ब्रांच या क्लिनिक को प्रमोट कर सकते हैं, या नंबर तीन, पूरी की पूरी कंपनी क्लोव डेंटल को ही प्रमोट कर सकते हैं। ये एड्स इंटेंट ड्रिवन है, जिसमें बिंग सर्च कर रहे यूजर की कमर्शियल इंटेंट को समझकर उसी तरह के ऐड दिखाना शुरू कर देगा। सर्च की इंटेंट क्या होती है, इसे कैसे आप अपनी एसईओ स्ट्रैटेजी में यूज कर सकते हैं, इसके ऊपर अभी हाल ही में हमने एक वीडियो किया था जिसे आप देख सकते हैं। इसका लिंक भी अभी आपको टॉप राइट कॉर्नर में दिखाई दे रहा होगा।
अभी फिलहाल ये यूएस और कनाडा में ही अवेलेबल है, बट वर्ल्ड वाइड भी लॉन्च हो सकता है जल्दी ही। ये कुछ इस तरह से दिखाई देते हैं। 9th March को Twitter ने Twitter Shop नाम के फीचर को अनाउंस किया, जो अभी बहुत ही लिमिटेड कंपनीज के लिए सिर्फ यूएस में अवेलेबल है, बट द वे Twitter के यूजर्स बढ़ रहे हैं, Twitter Shop को काफ़ी सारी कंपनीज यूज कर सकती हैं। Twitter Shop फीचर को यूज करने पर कंपनीज की प्रोफाइल पर इस तरह का बटन दिखाई देता है, जिस पर टैप करके यूजर्स उस कंपनी के 50 प्रोडक्ट्स तक को ब्राउज कर सकते हैं और उन्हें परचेज भी कर सकते हैं। So it looks like a nice little option and I know Twitter इसे Beta फीचर बोल रहा है, बट ये एक्चुअली अल्फा से भी ज़्यादा कच्चा फीचर है। आई I mean mean, अभी फिलहाल ये सिर्फ यूएस में लॉन्च हुआ है, सिर्फ इंग्लिश लैंग्वेज में लॉन्च हुआ है और इसे सिर्फ Twitter के आईफोन ऐप में ही यूज़ किया जा सकता है और इसमें सिर्फ 50 प्रोडक्ट्स ही ऐड किए जा सकते हैं। सो लेट्स सी इसे क्या कैसे डेवलप करते हैं, बट राइट नाउ अभी ये काफ़ी कच्चा Beta है। 11th March को Google Ads ने कार्स के लिए Vehicle Ads को लॉन्च किया। ये एड्स अभी फिलहाल यूएस में लॉन्च किए जा रहे हैं, लेकिन Google ने प्रॉमिस किया है कि इन्हें दूसरी कंट्रीज में भी जल्दी ही रोल आउट कर दिया जाएगा। इन एड्स के जरिए कंपनीज पूरी की पूरी इन्वेंट्री को प्रमोट कर सकती हैं। इन एड्स में गाड़ी की इमेज, मॉडल नंबर, प्राइस वगैरह वगैरह इन्फॉर्मेशन दिखाई देती है। ये भी एक तरह के शॉपिंग एड्स हैं, इसलिए एडवर्टाइजर्स को Google मर्चेंट सेंटर अकाउंट के जरिए अपनी इन्वेंट्री की फीड देनी होगी। ऑल्सो ये एड टाइप ऑटो एक्सेसरीज या ऑटो पार्ट्स के लिए अवेलेबल नहीं है, सिर्फ कार्स के लिए है। 14 March को Google ने Search Ads 360 प्लेटफॉर्म में GA4 के इंटीग्रेशन को अनाउंस कर दिया। इससे पहले पिछले महीने Google ने अनाउंस किया था कि उन्होंने Search Ads 360 प्लेटफॉर्म को Google Ads के इंफ्रास्ट्रक्चर पर फिर से बनाया है ताकि Google Ads जैसी रिलायबिलिटी और परफॉर्मेंस Search Ads 360 को भी मिले। अब GA4 के साथ इंटीग्रेशन के जरिए दोनों सर्विसेज एक दूसरे के फीचर्स को बेटर तरीके से यूज कर सकती हैं। 16 March को Microsoft Ads ने अपने Automative Ads के कई सारे नए फीचर्स को अनाउंस कर दिया और इन्हें worldwide roll out भी कर दिया है। अभी तक ये सिर्फ नॉर्थ अमेरिका और यूरोप में ही अवेलेबल थे। अब माइक्रोसॉफ्ट के Automative Ads मोटरसाइकिल्स के लिए भी रन किए जा सकते हैं। साथ ही ये एड्स बिंग के सर्च रिजल्ट्स के अलावा माइक्रोसॉफ्ट के ऑडियंस नेटवर्क, याहू और डकडकगो के सर्च रिजल्ट्स में, विंडोज़ के सर्च बार में और माइक्रोसॉफ्ट के ऑटोज मार्केट प्लेस में भी दिखाए जाएंगे। 16 March को ही Google ने ज़्यादा बड़ा अनाउंसमेंट किया। 1 जुलाई 2023 से Google यूनिवर्सल एनालिटिक्स को बंद कर देगा। यूनिवर्सल एनालिटिक्स वो चीज़ है जिसे आप Google Analytics के नाम से जानते हैं। ऐसा इसलिए किया जा रहा है बिकॉज Google के नए एनालिटिक्स प्लेटफॉर्म यानी कि Google Analytics 4 को कोई यूज़ नहीं करना चाहता है, और ऐसा इसलिए हो रहा है बिकॉज अभी Google Analytics 4 यूनिवर्सल एनालिटिक्स के कंपैरिजन में कम फीचर देता है, कम डाटा देता है, बहुत सारे इंपॉर्टेंट फीचर मिसिंग आउट हैं, इंपॉर्टेंट डाटा भी मिसिंग है। 21 March को Google मर्चेंट सेंटर के GA4 के साथ इंटीग्रेशन को अनाउंस किया गया। एक कहावत हुआ करती थी कि राजहट, बालहट और नारहट के आगे सब मजबूर हो जाते हैं, इसमें कॉर्पोरेट हट को भी जोड़ देना चाहिए। Google का बस चले तो GA4 को राहु और केतु के साथ भी लिंक कर दे।
तो इस अपडेट के बाद आप अपने मर्चेंट सेंटर अकाउंट को GA4 के साथ इंटीग्रेट कर सकते हैं, कनेक्ट कर सकते हैं, मर्चेंट सेंटर के एनालिटिक्स को GA4 डैशबोर्ड में देख सकते हैं, इनसाइट्स को यूज कर सकते हैं। 22 मार्च को Google Ads ने एड्स एडिटर का 2.0 वर्जन लॉन्च किया। इस नए वर्जन में Google ने परफॉर्मेंस मैक्स कैंपेन का सपोर्ट कंप्लीटली इंटीग्रेट कर दिया है। इसके अलावा जब यूजर्स पहली बार एड्स एडिटर को इंस्टॉल करेंगे, यूज करना चालू करेंगे, तो उन्हें काफ़ी सारे ऑनबोर्डिंग टिप्स दिखाई देंगे। इसके अलावा आप कस्टम एक्शंस को भी सेव कर सकते हैं अब से Google Ads editor में, जिसे बार बार यूज किया जा सकता है। इन नई टाइप की रिकमेंडेशन को आप एड्स एडिटर के जरिए अप्लाई कर सकते हैं और इन नए टाइप के कन्वर्जन गोल्स को भी आप Google Ads editor के जरिए यूज कर सकते हैं। ये काफ़ी बड़ी अपडेट है इस टूल के लिए। वर्जन 1.8 से सीधे 2.0 को लॉन्च किया गया है, 1.9 को स्किप करके। इसमें काफ़ी सारे अनाउंसमेंट है, आप डायरेक्टली इस पेज पर जाकर इसे पूरी डिटेल में स्टडी कर सकते हैं। 23 मार्च को Google ने प्रोडक्ट रिव्यू अपडेट की अपडेट लॉन्च करी। ये अपडेट पिछले साल लॉन्च हुई प्रोडक्ट रिव्यूज अपडेट का थर्ड वर्जन है। इस अपडेट को Google ने लॉन्च किया था एफिलिएट वेबसाइट्स और रिव्यू वेबसाइट्स के कंटेंट को सुधारने के लिए। अभी इस नई अपडेट में Google ने comparison websites, top five, top ten type के जो पेजेस होते हैं, इस तरह की वेबसाइट्स के बारे में ज़्यादा क्लैरिफिकेशन दिया है। प्रोडक्ट रिव्यू अपडेट के इस थर्ड वर्जन के ऊपर हमारा एक डेडिकेटेड वीडियो है, इसको पूरा एक्सप्लेन करते हुए, जिसे आपको देखना चाहिए। और ओरिजिनल अपडेट के लॉन्च के ऊपर भी हमारा एक डेडिकेटेड वीडियो है। इन सब के लिंक्स आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे या फिर टॉप राइट कॉर्नर में भी दिखाई दे रहे होंगे अगर अभी तक जगह बची होगी। 24 मार्च को Twitter ने डीएम में सर्च के फंक्शन को लॉन्च कर दिया। अगर आप प्रोफेशनली Twitter यूज करते हैं एज पर्सनल या किसी ब्रांड के लिए, किसी कंपनी के लिए यूज करते हैं, तो आप जानते हैं कि बहुत सारे ढेर सारे मैसेजेस के बीच में, डीएम्स के बीच में किसी खास मैसेज को ढूंढना चैलेंज हो जाता है। ये नया फंक्शन प्रोफेशनल यूजर्स और सोशल मीडिया मैनेजर्स के लिए काफी यूजफुल रहेगा। 28 मार्च को Google ने अनाउंस किया कि google search console का यूआरएल पैरामीटर टूल 26 अप्रैल 2022 को बंद कर दिया जाएगा। यूआरएल पैरामीटर टूल के जरिए वेबमास्टर्स Google को बता सकते थे कि किस टाइप की यूआरएल पैरामीटर को कैसे हैंडल करना है। इसे 2009 में लॉन्च किया गया था, लेकिन अब Google को कॉन्फिडेंस है कि वो सारे यूआरएल पैरामीटर्स को, सारे यूआरएल्स के जो वेरिएशंस हैं उनको खुद से हैंडल कर सकता है, पेज के कंटेंट को देख के समझ सकता है, इसलिए इस टूल को बंद किया जा रहा है। यूआरएल पैरामीटर टूल को हमने google search console सीरीज में कवर किया था। एंड नाउ ऑब्वियसली आपको इस वीडियो को देखने की ज़रूरत नहीं है यूज़ करने के लिए इस टूल को ऑब्वियसली, बट हम इस वीडियो को डाउन नहीं करेंगे बिकॉज भले ही अब यूआरएल पैरामीटर टूल नहीं है बट यूआरएल पैरामीटर्स अभी भी रहेंगे। ये क्या होते हैं, इनका इंपैक्ट क्या होता है, इनका यूज़ क्या होता है, ये हर नए एसईओ को जानना समझना बेहद ज़रूरी है। इसलिए वो वीडियो लाइव है, आपको टूल को यूज़ नहीं करना है, लेकिन आप यूआरएल पैरामीटर को समझने के लिए इस वीडियो को देख सकते हैं। एंड विद दिस, इस महीने की जो न्यूज़ है वो खत्म हो जाती हैं। अगर हम किसी न्यूज़ को मिस कर गए हैं तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, और अगर आप महीने के बीच में किसी अपडेट न्यूज़ से टकराते हैं तो हमें बता सकते हैं Twitter पर टैग करके। मेरा Twitter हैंडल है team Amit Tiwari. Thank you so much watching this video. My name is Amit Tiwari from Amit Tiwari dot net and I will see you next time. Take care.